Double decker CPU reballing करने का टाइम में क्या क्या टूल्स चाहिए आज हम लोग ये बात करेंगे, और कैसे रिबॉलिंग करना चाहिए, कितना हीट कितना एयर, ए टू जेड बात करेंगे इस वीडियो में। तो फुल वीडियो देखिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देखो, ये जो Black Paste काटने के लिए कुछ इस तरह का कटर होना चाहिए आपके पास में, और एक ये ब्लेड होना चाहिए एम ओ ए का डी सीरीज ब्लेड, इससे Black Paste को निकलेगा, और एक ट्वीजर और स्टेंसिल, ठीक है। इसका मॉडल है सैम टेन, यहाँ पे देख सकते हो इसका मॉडल। ये स्टेंसिल से आप सैमसंग का भी न्यू मॉडल जो है ए फिफ्टी थ्री इसका रिबॉल कर सकते हो, ठीक है। और ये है डिसोल्डर वायर, आपके पास में ये होना चाहिए अच्छा वाला, ठीक है। और भी बढ़िया कंपनी का मिलता है, मेरे पास यही है। और आपके पास में एक पीसीबी स्टैंड होना चाहिए, ठीक है। और ये, ये भी पीसीबी स्टैंड है, इसमें हम सीपीयू क्लीन करते हैं, ठीक है ना। और ये ब्रश होना चाहिए आपके पास में। तो मोटा मोटी ये सब टूल्स आपके पास में होना चाहिए, तब जाके आप सीपीयू का काम कर सकते हो। और ये एक टिश्यू पेपर होना चाहिए, ठीक है। नहीं तो आपके पास में कॉटन का कपड़ा होने से भी हो जाएगा, कुछ दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले पीसीबी स्टैंड पे हम पीसीबी रखेंगे यहाँ पे।
आगे और भी टूल्स अगर चाहिए तो आपको वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा।
तो दोस्तों सबसे पहले ये जो सोल्ट है ये पूरा नहीं निकलना है, आपको थोड़ा सा ही रिमूव करना है। तो कितना रिमूव करना है देखो और समझो, फुल रिमूव करने का कोई दरकार नहीं है। जो एरिया में सीपीयू रहता है बस यहीं से थोड़ा सा काट करके ऊपर का जो कवर है थोड़ा सा ही रिमूव करना है, फुल कवर रिमूव नहीं करना है, ठीक है। तो अभी इस कवर को रिमूव करने के लिए हम ब्लोअर यूज़ करेंगे और उसके साथ में कटर यूज़ कर सकते हैं, ठीक। ब्लोअर का जो हीट है वो रहेगा लगभग 200 300, जो मर्जी आपका, इसमें हीट यूज़ कर सकते हो। कुछ भी रूल्स नहीं है यहाँ पे, इतना हीट रख के इस कवर को रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने थोड़ा सा पहले काट कर लिया है, जो सीपीयू का एरिया है वहीं तक, पूरा रिमूव नहीं करना है। पूरा रिमूव करने से आपका जो दूसरा तीसरा जो आईसी होता है साइड में, ये सब में हीट लगता है। हीट लगने की वजह से फिर आपको फिर वो ये जो चार्जिंग आईसी है और जो आपका यूएफएस है, ये सबको रिवॉल्व करना पड़ता है, ठीक है ना। तो आपको फुल कवर रिमूव नहीं करना है, ठीक है। तो अभी यहाँ से थोड़ा सा वीडियो को स्पीड करते हैं, थोड़ा सा ही, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा लंबा हो जाएगा।
तो कुछ इस तरह से धीरे धीरे करके ऊपर का जो सॉल्ट है इसको आप रिमूव कर सकते हो। बस बस हो गया इतना ही, ठीक है ना। पूरा का पूरा रिमूव नहीं करना है। अभी साइड में जो भी Black Paste देख रहा है इसको रिमूव करना है इस कटर से, ठीक है। एयर का बारे में अभी बात नहीं करेगा, एयर का बारे में लास्ट में बात करेंगे, ठीक है। अभी ब्लोअर का हीट चल रहा है टू हंड्रेड, टू ट्वेंटी आप रख सकते हो, कुछ दिक्कत नहीं है। और ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, हल्का हाथों में करो। जो भी थोड़ा बहुत Black Paste बाहर रहता है ये सबको अच्छे से क्लीन करो। फिर से बोलना चाहता हूँ, ईयर का बारे में हम लोग लास्ट में बात करेंगे वीडियो का एंड, ठीक है। किसी किसी फ़ोन में बहुत ज़्यादा Black Paste होता है, किसी किसी फ़ोन में थोड़ा सा ही रहता है। अगर आपका फ़ोन में ज़्यादा ही Black Paste है तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा दे दो, फिर कटर से काटो। अभी यहाँ पे जो भी साइड का Black Paste है मैंने रिमूव कर दिया है, यहाँ पे देख सकते हो। अभी ये साइड से, ये साइड से हम ऊपर का जो रैम है इसको रिमूव करेंगे, ठीक है। हमने जो साइड के Black Paste काटने का ब्लेड यूज़ किया था, अभी इसका काम खत्म हो गया, ये नहीं चाहिए, अभी चाहिए ये ब्लेड, ठीक है। इस ब्लेड से ये रिमूव हो जाएगा। इस टाइम मेरा ब्लोअर का हीट चल रहा है three thirty five, three thirty five, three forty, three thirty, इस तरह आप रख सकते हो ब्लोअर का हीट। थ्री फोर्टी से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं, थ्री थर्टी फाइव बेस्ट है। थोड़ा टाइम लगे, लगने दो, कुछ दिक्कत नहीं है। और ये रैम रिमूव करने में लगभग आपका दो मिनट तक हीट देना पड़ेगा थ्री थर्टी फाइव में, दो तीन मिनट तक हीट रखो, ठीक है। हर बारी मत करो, ये धीरे धीरे आराम से निकलता है। अगर दो तीन मिनट से ज़्यादा हीट देना पड़ता है फिर भी हीट लगाओ, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। कुछ इस तरह से यहाँ पे देखो, ये ऊपर का जो रैम है ये निकल गया है। अभी इसमें Black Paste है सीपीयू का ऊपर, सारे Black Paste को पहले रिमूव करना पड़ेगा। आपका पास में जो भी पेस्ट है थोड़ा सा लगा दो, ऐसा कोई बात नहीं है कि इसी कंपनी का लगाना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी बात नहीं है। आपके पास जो भी है वो लगा दो। और यहाँ पे आपका पास में आयरन अच्छा होना चाहिए, आयरन का क्वालिटी अच्छा होना चाहिए, ठीक है। मेरे पास आयरन है टी टू टेन, तो इसी आयरन से हम साफ कर रहे हैं, ठीक है। आयरन का हीट है थ्री थर्टी और साथ में मैंने ब्लोअर को भी ऐड किया है, ब्लोअर का हीट चल रहा है टू हंड्रेड। ब्लोअर ऐड करने से आपका जो Black Paste है ये बहुत ही अच्छा से रिमूव होता है और आयरन का जो बीट है ये आपका अच्छा क्वालिटी का होना चाहिए, ठीक है। और जितने भी सारे Black Paste है आप ये आराम से रिमूव कर सकते हो अच्छा बीट का साथ में।
आयरन का बीट में थोड़ा सा स्क्रैच लगने से आपका फिर सीपीयू डैमेज हो जाएगा यहीं पे। तो इसलिए सबसे पहले ध्यान दो आपका आयरन में, आपका आयरन का कंडीशन क्या है। अगर बीट में कुछ प्रॉब्लम है तो बीट को चेंज करो, न्यू बीट लगाओ, फिर काम करो, ठीक है। अभी सीपीयू रिमूव करने का टाइम में आपका ब्लोअर का हीट होना चाहिए 335। इसमें अगर 2 3 4 मिनट टाइम लगता है लगने दो, ज़्यादा हड़बड़ी मत करो और ये धीरे धीरे आराम से रिमूव हो जाएगा। तो देखो कैसे रिमूव होता है। ये ब्लोअर के हिसाब से ना ये हीट कम ज़्यादा होता है। मेरा ब्लोअर में हीट चल रहा है अभी 335। मैंने बहुत सारे ऐसा ब्लोअर देखा है, किसी ब्लोअर में 335 में निकलता है, किसी ब्लोअर में 340, ठीक है। तो आपको कम हीट देना है, चाहे टाइम ज़्यादा लगे, कुछ दिक्कत नहीं है। अगर आपका 2 मिनट की जगह में 4 मिनट लग रहा है फिर भी लगने दो। ज़्यादा हीट देने से आपका आईसी फूल जाता है। अगर कम हीट देंगे तो ये सब आईसी 5 6 मिनट 10 मिनट तक हीट ले लेता है, कुछ दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। टाइम देगा तो धीरे धीरे सीपीयू के अंदर का जो बॉल है ये मेल्ट होगा, फिर आराम से निकलेगा। तो ब्लोअर जो भी है ये बड़ा बात नहीं है, आपको ज़्यादा हीट नहीं देना है, बस इतनी सी बात है। ज़्यादा हीट देंगे तो आपका सीपीयू जो है ना ये फूल जाएगा, ये डैमेज हो जाएगा। 110% मैं बोलता हूँ भाई, ज़्यादा हीट मत रखो, कम हीट रखो, थोड़ा टाइम दे दो, 2 मिनट लगे लगने दो, 3 मिनट लगे लगने दो, थोड़ा टाइम दे दो और चेक करते रहो क्या ये रेडी हो रहा है कि नहीं हो रहा है, रेडी हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये रिमूव होने के लिए, ठीक है ना। यहाँ पे देखो अभी लग रहा है रेडी हुआ है ये सीपीयू रिमूव होने के लिए। हड़बड़ी बिल्कुल भी नहीं है, धीरे धीरे करके। यहाँ पे देखो दोस्तों, ठीक है, मैंने हीट रखा है 335। आपका एक भी पॉइंट, एक भी पिन डैमेज नहीं होगा। देख लिया कहीं पे पिन डैमेज हुआ नहीं हुआ। ये साइड का रेजिस्टेंस कैपेसिटर निकल सकता है ये बुलेट लगने की वजह से, लेकिन आपका जो पिन वगैरह है ये सब डैमेज नहीं होगा। और आप रैंडम कुछ भी पेस्ट यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं है कि ब्रांड का ही लगाना पड़ेगा, कुछ भी लगा दो। आयरन का बीट जो है ये अच्छा होना चाहिए आपके पास में, क्योंकि पूरा का पूरा जो खेल होता है ये आयरन का खेल होता है और कुछ नहीं। आयरन और अच्छा क्लीन, अच्छा क्लीन होगा मदरबोर्ड सीपीयू, तो फिर आपका काम एक बार में ही सक्सेस होगा।
पिन को डैमेज नहीं करना है, ठीक है, कुछ भी हो जाए पिन को डैमेज नहीं करना है। मैंने बहुत सारे भाई को देखा जो आयरन का बीट का कंडीशन अच्छा नहीं है, फिर भी वो लोग काम करने लग जाते हैं, उस इस तरह से काम करता है। और जो उसका जो मदरबोर्ड का जो पॉइंट वगैरह है ये सब ट्रैक वगैरह निकल जाता है, फिर बाद में सीपीयू रिवॉल्व करके लगाने से भी नहीं बनता है। ये सब पुनः ठीक होता है, आपको ये उंगली लगा के फिक्स करना पड़ता है। अगर आपका आयरन का कंडीशन अच्छा नहीं है तो प्रेशर बिल्कुल भी मत दो, हल्का हाथों में करो।
तो आपको ध्यान देना है आयरन का बीट का ऊपर में।
और आयरन का हीट चल रहा है अभी मेरा 330, साथ में मैंने ब्लोअर को भी ऐड किया है 200 हीट रख के, ठीक है ना। यहाँ पे एक कैपेसिटर या तो रेजिस्टेंस निकल गया होगा, वो हम बाद में देख, देख लेंगे। सबसे पहले क्लीन करते हैं। मैंने यहाँ पे डुको थिनर यूज़ किया है और कुछ इस तरह से इसको साफ कर रहा है। अभी एक काम कीजिए, जब ये थोड़ा बहुत साफ हो जाए फिर आपके पास में जो भी पीपीटी पेस्ट है 183 डिग्री 130 जो भी है पेस्ट, ये थोड़ा सा लगा दो। ये लगाने से क्या होता है, अब जब ऐसे बैठाएगा ना ये आराम से बैठता है। मतलब ये जब मैंने लगाया अभी देखो, ये हर एक बॉल में रिसोल्व करेगा सबसे पहले, ठीक है, एक भी बॉल नहीं छोड़ेगा, हर एक बॉल पर अच्छे से रिसोल्विंग करेगा, ठीक है ना। यहाँ पे देखो, क्योंकि ऐसा करने से आप जब रिवॉल्व करेगा ये एक बार में हर एक पॉइंट पर जुड़ जाएगा, ठीक है। फिर आपका काम जो है ना एक बार में सक्सेस। अगर आप यहाँ पे पहले 183 डिग्री या तो कुछ भी पेस्ट पीपीटी पेस्ट यूज़ नहीं करते हैं तो कभी-कभार ऐसे भी हो जाता है आपका हर एक बॉल तो लग जाता है लेकिन दो एक बॉल सही से ज्वाइन नहीं होता है, ठीक है ना। फिर उसका वजह से आपको दोबारा रिवॉल्व करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए आपको, पहले थोड़ा सा पीपीटी पेस्ट लगा दो, फिर आयरन से अच्छे से हर एक बॉल पे रिसोल्ट करो, ठीक है। और अभी डिसोल्डरिंग वायर से फिर इसको क्लीन करो, हर एक बॉल चमकेगा। यहाँ पे देखो, वीडियो चाहे कितना भी लंबा हो कुछ परवाह नहीं है, वीडियो को अच्छे से देखो, समझो। एक बार अच्छे से देखेगा, एक बार समझेगा ना, तो फिर दोबारा ऐसा वीडियो देखना नहीं पड़ेगा आपको।
तो दोस्तों यहाँ पे डिसोल्डर वायर से मैंने साफ किया है। अभी यहाँ पे यूज़ हो रहा है डुको थिनर। ये डुको थिनर बेस्ट है साफ करने के लिए। आप लोग दूसरा तीसरा भी यूज़ करके देख सकते हो, लेकिन मुझे लगता है डुको थिनर बेस्ट है। अभी आते हैं सीपीयू। सीपीयू का जो Black Paste है इसको रिमूव करना बहुत ही आसान काम है। आपको ब्लोअर का हीट रखना है 300 या तो 320, 320 से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। और ये ब्लेड आपका पास में होना चाहिए, ठीक है ना। या तो आप आयरन से भी इसको रिमूव कर सकते हो। आयरन से रिमूव करने से कभी कभार स्क्रैच लग जाता है। ये ब्लेड यूज़ करने से आपका सीपीयू डैमेज नहीं होता है, स्क्रैच भी नहीं लगता है, ठीक है ना। और ज़्यादा जोर ज़बरदस्ती बिल्कुल भी नहीं है, प्यार से ये रिमूव होता है तो प्यार से काम करो, ठीक है। हीट 300 से लेके 320 याद रखो। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। अगर कुछ भी सवाल है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। अगर सीपीयू में कैपेसिटर लगा रहता है तो फिर कैपेसिटर का बीच में कुछ Black Paste रह जाता है, फिर उसको ये सीपीयू का जो साइड का जो Black Paste काटने का टाइम में जो ब्लेड मैंने यूज़ किया है उसी ब्लेड को आप यूज़ कर सकते हो, नहीं तो ट्वीजर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो दूसरे साइड में भी देखते हैं, थोड़ा बहुत Black Paste अगर होगा तो उसको भी रिमूव करेंगे।
जिस तरह से हमने सीपीयू का जो Black Paste है क्लीन किया है, उसी तरह से सेम टू सेम
रैम को, रैम का भी Black Paste को क्लीन करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे देखो, चाहे सिंगल सीपीयू हो या तो डबल सीपीयू, सेम प्रोसेस है आपका। जो भी Black Paste मदरबोर्ड में है या तो सीपीयू में है, जो भी Black Paste को आपको रिमूव करना चाहते हो, जो वीडियो में देखा शुरू से लेके अभी तक देख रहा है, सेम टू सेम प्रोसेस है, ठीक है।
अभी से मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग शायद
करने सकेंगे। अगर नहीं हो रहा है फिर से कोशिश करो, हो जाएगा।
सीपीयू का काम सबसे आसान काम है। एक फ़ोन का अगर शॉर्ट आप रिमूव करते हो, जितना मुश्किल लगता है उससे आसान है सीपीयू का काम करना। इसलिए आसान है, इसमें ना कुछ चेक करना पड़ता है ना और कुछ। डायरेक्ट सीपीयू को रिमूव करो, रिवॉल्व करो और बैठा दो, तो प्रॉब्लम सॉल्व है ना, आसान काम। और आज का डेट में आपका फ़ोन का 80% 90% प्रॉब्लम सीपीयू का ही आ रहा है। जो थोड़ा सा ज़्यादा रेंज का फ़ोन है, लगभग टेन थाउजेंड का ऊपर में। ऐसा बात नहीं है कि पाँच छः हज़ार का फ़ोन में भी सीपीयू का फॉल्ट आता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि नहीं आता है, ठीक है ना। इसमें आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको पता चल जाता है ये सीपीयू का फॉल्ट है अगर आपके पास में डीसी मशीन है तो। और आज के डेट में पावर सेक्शन, नेटवर्क सेक्शन ये इतना जल्दी ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पे देखो ये क्लीन हो गया है, थोड़ा बहुत Black Paste लगा रहता है, वो आपको ब्रश से साफ करना पड़ेगा। जब आप ब्रश यूज़ करेंगे ना, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, हल्का हाथों में। ज़्यादा प्रेशर देने से स्क्रैच लग जाता है आईसी में, ठीक है। ऊपर ही ऊपर में थोड़ा थोड़ा करके क्लीन करना है, ठीक है ना। यहाँ पे देखो ये क्लीन हो गया है, अभी फटाफट Reball कर दो और बैठा दो। अभी जो रैम है इसका भी जो भी थोड़ा बहुत Black Paste है इसका भी क्लीन करना है ब्रश से। अभी यहाँ पे देखो किस तरह ये चमक रहा है, यहाँ पे देखो।
आप लोग जब रिबॉल करते हैं ना, बहुत सारे भाई का कमेंट आता है, भाई रिबॉलिंग सही से नहीं होता है, बॉल बाहर आ जाता है। ये जो कमेंट है ये बहुत ही ज़्यादा आता है। तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ भाई, जब भी आप सीपीयू या तो अदर्स किसी भी आईसी को रिबॉल करते हैं, आपका जो पीपीटी पेस्ट है ये चाहे गीला हो या तो सूखा हो, कुछ परवाह नहीं है, कुछ भी परवाह नहीं है। हम तो डायरेक्ट डब्बा से निकलते हैं, डाल देते हैं, चाहे गीला हो सूखा हो, कुछ देखना नहीं है। आपको ब्लोअर जो है ना ये बहुत ही दूर से पकड़ना पड़ेगा, लगभग दो, दो इंच ढाई इंच दूर से, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो, इतना दूर से ब्लोअर पकड़ो, एक बार में पास लेके मत आओ, फिर धीरे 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 करके करके ऐसे के पास लेके आओ, ट्राई करके देखो। आपका रिबॉलिंग करने का जो प्रॉब्लम है, जो प्रॉब्लम हो रहा है, बॉल बाहर आ रहा है, ये सब प्रॉब्लम एक भी नहीं होगा अगर आप ब्लोअर दूर से पकड़ते हैं तो, लगभग दो इंच ढाई इंच ऊपर से पकड़ते हैं तो, और साइड से पकड़ो, ठीक है। धीरे धीरे करके लेके जाओ पास में, ऐसे के पास में। समझ गए मेरा बात को? ये प्रॉब्लम बहुत सारे भाई का साथ में होता है। बोलता है मैंने टिश्यू पेपर में जो पीपीटी पेस्ट है उसको सुखाया है, थोड़ा सा हीट करके सुखाया है, फिर भी ये प्रॉब्लम होता है। आप लोग डायरेक्ट ऐसे के पास लेके आके ब्लोअर ऑन कर देते हो, है ना? ऐसा मत करो, थोड़ा सा दूर से लेके आओ। यहाँ पे देखो, फिर धीरे धीरे करके आगे लेके जाओ, ठीक है। देखो एक बार में बन गया, कुछ दिक्कत है नहीं है इसमें। देखो कितना बढ़िया रिजल्ट। अभी आईसी बैठाने का टाइम आ गया है। थोड़ा सा ब्रश से साफ करेंगे क्योंकि दो एक पिन शाइनिंग नहीं कर रहा है, इसलिए ब्रश से साफ करना है, ठीक है ना। नहीं तो आप ब्लेड से भी उसको क्लीन कर सकते हो जो पिन शाइनिंग नहीं करता है। अगर सीपीयू का साइड का दो एक कैपेसिटर निकल जाता है तो वो नहीं लगाने से भी चलता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि नहीं चलता है, ठीक है ना। अगर रेजिस्टेंस निकलता है तो फिर आपको वो लगाना ही पड़ेगा, चाहे चाहे किसी भी वैल्यू का रेजिस्टेंस हो, जीरो हो, कुछ भी हो, आपको लगाना ही पड़ेगा। कैपेसिटर बिना चल जाता है, रेजिस्टेंस बिना नहीं चलता है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा यूवी के लिए लगा दिया और यूवी लाइट लगाएगा, थोड़ा सा ही वेट करते हैं, फिर आते हैं। यहाँ पे आ गया, देखो आपका पास में जो भी पेस्ट है यहाँ पे लगा दो। मैंने पहले यूज़ करता था यू बी टू टू थ्री, वो भी है और ये दूसरा है, रिजल्ट सेम है, सेम रिजल्ट। आपको ऐसी सही से बैठाना है। और अभी लगाने का टाइम में अगर आप हीट ज़्यादा रखते हो, जैसे 335 में अपने आईसी को रिमूव किया, अभी बैठाने का टाइम में अगर आप चाहे तो 340, 345 भी रख सकते हो, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। बैठाने का टाइम में आप कोशिश कीजिए जितना हीट से आपने आईसी को रिमूव किया उससे 5-10 पॉइंट ज़्यादा करके अब बैठाए। ऐसा मैं क्यों बोलते हूँ, इसलिए बोलता हूँ जब भी आप ऐसे बैठाते हो उस टाइम ज़्यादा हीट देने से आपका जो बॉल है ये मदरबोर्ड से अच्छा से जुड़ जाता है, ठीक है ना। और जितना अच्छे से पकड़ेगा उतना लॉन्ग लास्टिंग करेगा आपका फ़ोन। थोड़ा सा मदरबोर्ड को ठंडा करके फिर से रैम का एरिया को अच्छे से क्लीन करते हैं। अभी रैम भी लगाते हैं। वीडियो आपका लगभग 26 मिनट का हो गया है, लेकिन जो भी बातें हुआ है यहाँ पे सिर्फ काम का बातें हुआ है और मैं हमेशा काम का बातें ही करता हूँ। हमने पूरा वीडियो में हीट का बारे में बात किया है, कितना हीट रखना है कितना नहीं रखना है, ये सब बारे में बात किया है, लेकिन ईयर ईयर कितना चाहिए इसका बारे में बात नहीं किया है। यार आप इतना रखो, 4 में रखो या 5 में रखो या 3 में रखो, आपका सिर्फ यार थोड़ा सा ही बाहर आना चाहिए, थोड़ा थोड़ा, स्पीड में नहीं होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके आना चाहिए। तो उस हिसाब से आप एयर रख सकते हो, ठीक है।
और ये एयर का जो खेल होता है, ये आपका जो नोजल है ना, वो देखना है कितना लगाया है आपने। एट एम एम का लगाया, टेन एम एम का लगाया, फोर एम एम का लगाया, उस हिसाब से एयर बाहर निकलता है। अगर फोर एम एम का लगाया तो आपका एयर ज़्यादा आएगा, एट एम एम का लगाया तो कम आएगा, अगर टेन एम एम का लगाया तो उससे भी कम आएगा यार, ठीक है ना। तो यार आप इतना रख सकते हो, थोड़ा थोड़ा करके बाहर आना चाहिए, समझ गए मेरे बात को? मतलब हल्का, एकदम हल्का से आना चाहिए, स्पीड में नहीं। तो अभी फटाफट मदरबोर्ड को ठंडा करके चेक करते देखते हैं। और ये फ़ोन बहुत दिन से पड़ा है, अभी देखना है बैटरी में चार्ज है कि नहीं है। मेरा ख्याल से तो बैटरी जीरो होना चाहिए, मैंने बैटरी भी चेक नहीं किया था पहले, ठीक है ना। यहाँ पे देखो बिल्कुल जीरो है। और Poco X three Pro, X three ये सब ना डीसी लगाना पड़ता है ना मीटर लगाना पड़ता है, क्योंकि इसका जो फॉल्ट होता है ये सीपीयू से होता है। यहाँ पे अच्छे से पत्ता लगा के पहले चार्जर लगाओ, फिर उसके बाद बैटरी लगाओ, ठीक है। यहाँ पे देखो कुछ भी शो नहीं कर रहा है। और यहाँ पे चार्जर में आते हैं, यहाँ पे देखो कितना रेटिंग बन रहा है, जीरो पॉइंट टू। तीन नंबर केबल लगाया मैंने, जीरो पॉइंट टू रेटिंग बन रहा है। और ये पड़ा रहने दो पाँच छः मिनट, उसके बाद फिर देखो यहाँ पे देखो वन पॉइंट एट के सिक्स इस तरह ले रहा है। और यहाँ पे देखो सेट चार्ज लेना स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे देखो अभी कितना परसेंट, वन परसेंट, तो अभी चार्ज है वन परसेंट। ठीक, वीडियो कहीं पे अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thank you so much.